नमस्कार आप देख रहे हैं रब जी लाइल मैं हूँ आपके साथ निदी सिंग इस वक्त की बरी खवर सामने आ रही है आपको बता दे कि पत्ना के मुसलापूर हाथ इलाके में चर्चित टीचर खांसर एंटी पीसी में हुए नय बदलाओ को लेकर और नाराज छात्रों को आज मीडिया के सामने अपने बात को रखी है जिसमें उन्होंने कहा कि आरार बी की पूरी तरह से यक गलती है वो अचानक अपने फैसले लेने के कारण बच्चों की भविस्से के साथ खिलवार किया है साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि नाराज छात्रों को सांध कराने में ह हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। वो लोग अपनी रिपोर्ट चार मार्स तक दे इसके बाद क्या होगा तभी का सकते हैं अभी कमीटी बैठाई गई है पांच मेंबर की कमीटी है रेलवे को यह काम पहले कर लेना चाहिए था ऐसा विवाद नहीं होता दोहजार उन्नीस की वेकेंसी में जो नोटिफिकेशन है था उसको अचानक आप 15 दिन पर ले कहिएगा तो थोड़ा सा मिस अंडरस्टेंडिंग लोगों में होगा ही दखता है कि मलब यह भी बात हो रही है पेजोगापा की खान सार ने यह कुछ सिक्षबों ने प्रोबोग किया था देखिए यह गलत बात है यह कुछ जो आई इस चीजों को देखेंगे हमारी यूटूब को एक हफ्ते से फ्रीज कर लिया गया है जो वीडियो डाल रहे हैं उसके अरार भी लिख रहे है तो वह डिलीट कर दे रहा है अभी भी वीडियो हम उसको डाले भी है हम लोग रोक के रखें अभी भी जैपूर के लड़के कर अभी जनवरी को कुछ नहीं होना चाहिए और रही बात खान सर ने किया है कि काम करते हम चुप हो जाते हैं तो अंदोलन भी चूप हो जाना चाहिए खुद पढ़े लीके लोग डिम साभी गय थे रेलवे में राजिंदा नगर उनका खुद का इस्टेटमेंट है कि लीड पटना के डिम साब जो चंसेकर सिंग यह बहुत सुल्जे हुए इंसान है उनका काम लॉइन और को मेंटेन करना है वो अपने रिस्पोंस्बिल्टी को हंडेट परचेंट निभा रहा हैं उनके कहीं से भी कोई गलत नहीं है कुछ जो ऐसे गलत काम करेंगे उन पर लेना प कुछ अच्छा नोटिफिकेशन जारी करेंगा तीन बजे केवल पांस सो से हजार लड़के थे राजेंदर नगर टर्मिनल पर रेलवे ने एक एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें सारे लड़के खुस हो गए कि सायद मेरी मांग को सुन लिया गया लेकिन उस नोटिफ इस तरीके से बीना किसी प्लान से सीधे चले हैं जिस वज़े से यह जो भी मिस जो घटनाएं हुई है यह घटनाएं कहीं से भी सही नहीं है हम लोग तो खुद रोक रहे हैं हम लोग तो प्रसासन का सईयोग कर रहे हैं कहीं से आपको लग रहा है कि हम कहीं भी रोके हुए कर दिए आरबी को सोचना चाहिए कि एक अकेला टीचर देड़ करो लड़कों को कैसे समालेगा आप हमारे चैनल पे अगर नए आए हैं तो उसे लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपनी राइ को कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं